Hello friends, welcome back to my channel. मेरा नाम partha priya pal, मैं एक लाइसेंस electrical सुपरवाइजर हूँ। आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे electrical का जो earthing है एंड grounding है, दोनों का बीच में क्या difference है या दोनों सेम चीज़ है, इसका बारे में जानेंगे। जो हमारा ज़मीन है, ज़मीन को हम लोग अर्थ कहते हैं, ज़मीन को ही हम लोग ग्राउंड कहते हैं। लेकिन जब electrical एक system का बात आता है तब earthing एंड grounding दोनों डिफरेंट चीज़ है, दोनों सेम चीज़ नहीं है। हम लोग किस चीज़ को ज़मीन का साथ कनेक्ट कर रहा हूँ इसका ऊपर डिपेंड करता है हमारा system में earthing हुई है या grounding हुई है। अगर कोई करंट कैरिंग मटेरियल को ज़मीन का साथ कनेक्ट कर दूँ, ये हो गया grounding. अगर कोई नॉन करंट कैरिंग मटेरियल को ज़मीन का साथ कनेक्ट करूँ, ये हो गया system में earthing. चलिए एक एग्जाम्पल का साथ देख लेता हूँ। मान लीजिए एक डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर है। डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर का जो प्राइमरी साइड है, प्राइमरी साइड में तीनों फेज है, सेकेंडरी में तीनों फेज और एक neutral पॉइंट है। neutral पॉइंट को हम लोग ग्राउंड कर दिया, ये हो गया हमारा system में grounding. क्योंकि neutral जो पॉइंट है ये एक करंट कैरिंग मटेरियल है, इसमें करंट फ्लो होता है। neutral एक रिटर्न पाथ जैसा काम करता है, इसमें करंट फ्लो होता है, इसीलिए ये हो गया system में grounding. लेकिन जो ट्रांसफार्मर का जो बॉडी है, बॉडी एक नॉन करंट कैरिंग मटेरियल है, इस बॉडी को हम लोग जमीन तक कनेक्टेड कर दूँ तो ये हो गया system में earthing, क्योंकि ये एक नॉन करंट कैरिंग मटेरियल है। ट्रांसफार्मर का जो बॉडी है ये नॉन करंट कैरिंग मटेरियल। हम लोग grounding करते हैं इक्विपमेंट का प्रोटेक्शन के लिए। यहाँ पे ह्यूमन प्रोटेक्शन का कोई बात नहीं है, इक्विपमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए grounding किया जाता है। लेकिन जो earthing किया जाता है, earthing किया जाता है ह्यूमन सेफ्टी के लिए और इक्विपमेंट सेफ्टी के लिए, दोनों के लिए earthing किया जाता है। मान लीजिए ट्रांसफार्मर का जो बॉडी है, ट्रांसफार्मर का बॉडी में कोई लीकेज करंट फ्लो हो गया, तो वो लीकेज करंट अगर आपका earthing से ही रहेगा, वो लीकेज करंट डायरेक्ट अर्थ हो जाएगा। क्योंकि अगर कोई उस, उसी टाइम कोई पर्सन अगर उसका कांटेक्ट में आ भी गया तो वो earthing प्रॉपर रहेगा तो वो ग्राउंड हो जाएगा, क्योंकि जो अर्थ है वो जीरो पोटेंशियल है। करंट का एक कैरेक्टरिस्टिक्स है जो लो रेजिस्टेंस पाथ का तरफ वो तुरंत जाता है, लो रेजिस्टेंस पाथ का तरफ करंट तुरंत जाता है, इसीलिए वो ग्राउंड अर्थ का तरफ चला जाएगा। और एक चीज़, हमारा system में बैलेंस प्रोवाइड करने के लिए भी grounding किया जाता है। मान लीजिए कोई अनबैलेंस एक system है, अनबैलेंस system को बैलेंस प्रोवाइड करने के लिए ट्रांसफार्मर का एक फेज में मान लीजिए टेन एम्पियर आ गया और एक फेज में ट्वेंटी और एक फेज में थर्टी, ये एक अनबैलेंस कंडीशन हो गया। ये अनबैलेंस system को बैलेंस प्रोवाइड करने के लिए भी grounding किया जाता है। लेकिन जो earthing है इसमें बैलेंस्ड अनबैलेंस का कोई बात नहीं है। earthing ट्रांसफार्मर का बॉडी या कोई मोटर उसका बॉडी में नॉन करंट कैरिंग जो मटेरियल है उससे कनेक्ट किया जाता है। ये हो गया कुछ बेसिक difference जो earthing एंड grounding का बीच में। अगर इस वीडियो को इन्फॉर्मेटिव लगा, वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, COMMENT करिए एंड सब्सक्राइब करिए।